Hello guys, welcome to my YouTube channel. जैसे कि सबको पता है कि IBPS RRB का जो po का एग्ज़ाम है वो होने वाला था ट्वेल्थ और थर्टीन को, और काफ़ी लोग परेशान भी थे क्योंकि IBPS ने अभी तक इसके रिगार्डिंग कोई भी नोटिफिकेशन या कोई भी नोटिस नहीं निकाला है कि एडमिट कार्ड कब आएंगे। सो फाइनली IBPS ने नोटिफिकेशन निकाल चुका है, नोटिस निकाल चुका है कि ये जो एग्ज़ाम होने वाला था ट्वेल्थ और थर्टीन को RRB PO का, सो अब वो नहीं होगा, ये एग्ज़ाम जो है पोस्टपोन हो चुका है। लेकिन IBPS RRB ने अभी कोई भी इसकी डेट फाइनल नहीं की है कि एग्ज़ाम कब होगा और अभी तक कोई भी एडमिट कार्ड जो है रिलीज़ नहीं किए हैं। सो अभी तक कुछ नहीं बोल सकते कि एग्ज़ाम कब होगा। बस इंपॉर्टेंट नोटिस जो है वो आरआरबी की तरफ से निकाला गया है, IBPS की तरफ से, कि ये जो, अ, मतलब एग्ज़ाम है जो ट्वेल्व और थर्टीन को होने वाला था ये नहीं होगा, ये पोस्टपोन हो चुका है। जैसे कि आप पढ़ भी सकते हैं, further to our notice dated tenth of September, due to some unavoidable circumstances, it will not be possible to hold the online preliminary exam under CRP RRB 9th on 12th and 13th of September. Revised date will be posted on authorized IBPS website. Candidates are requested to visit the authorized website ibps.in regularly. तो बस इसमें ये लिखा है कि अगर कोई भी नोटिस आता है रिगार्डिंग IBPS RRB exam से रिलेटेड, सो वो आप जो है ibps.in site से चेक कर सकते हैं। सो इन्होंने कोई भी डेट नहीं बताई कि कब एग्जाम होगा, कब एडमिट कार्ड जो है वो रिलीज़ होगा। सो इनको अभी इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, इनको बस फीस से मतलब है कि इनको फ़ीस लेनी है। मतलब ये नोटिफिकेशन पे नोटिफिकेशन निकाले जा रहे हैं। अभी रिसेंट में IBPS clerk का भी नोटिफिकेशन निकला था जिसके अंदर भी उन्होंने बोला था कि ये जो एग्ज़ाम है मतलब इसकी डेट ये लास्ट है, आपको बस एट फिफ्टी फ़ीस देनी है। सो, जैसे कि सबको पता है फ़ीस भी बढ़ चुकी है, अब सिक्स हंड्रेड से एट फिफ्टी हो चुके हैं। सो, इनको बस अपने बिजनेस से मतलब है, इनको अभी कोई एग्ज़ाम नहीं कराना है। जैसे कि अभी जी और नीट का भी एग्ज़ाम होने वाला है, सो अगर वो हो रहा है तो फिर ये बैंक एग्ज़ाम कराने में क्या प्रॉब्लम है। जैसे कि एसबीआई क्लर्क का जो है प्री कब का हो चुका है, लेकिन अब तक उसका कोई भी रिजल्ट तक नहीं आया है। सो गाइस बस आप पढ़ते रहिए और वो जो ट्विटर पे कैंपेन चल रहा है उसे आप रीट्वीट कीजिए जितना भी कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप रुक गए तो ये एग्ज़ाम भी नहीं होने वाला है। सो गाइस प्लीज़ रीट्वीट कीजिए जितना आप कर सकते हैं। सो ये बहुत ज़रूरी है इस टाइम पर। सो आज के लिए इतना ही इस वीडियो में। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you guys.
And press the bell icon. Never miss an update.